तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome स्वागत है आपका एक brand new PUBG mobile game play video में और ये शायद मेरे इस सीज़न का सबसे ज़्यादा किल वाला gameplay है ना, शायद मुझे ठीक से पता नहीं। तो इसमें थर्टी फोर किल हो जाते भैया, जो कि काफ़ी बढ़िया है ना तो एंड तक बिल्कुल ठिलाएँगे लौंडे। और ओम के सस्ते शॉट सस्ते क्या इस बार थोड़ा सा महँगा शॉट था, ठीक है, क्योंकि चलती गाड़ी में दे देता हूँ कतई में। खैर वो सब तो आगे हो गया यार, फ़िलहाल मुझे एम सोलह ए चार मिल गई है और एक स्क्वाड भी उतर रही है तो यार ठिलाते इन्हें फटाफट। अब यार मैं थोड़ा सा लक्की लुक्की हो गया था ना इस मैच में, उतरते ही एम सोलह मिल गई तो बढ़िया यार, तीन लौंडे खा गया मैं। लेकिन उसके बाद मैं थोड़ा आगे जाने से पहले ऑटोमेटिक गन की तलाश में था, है ना तो बॉट बूट पे लेंगे, लूटने की कोशिश करेंगे, फिर दोबारा रश करेंगे लौंडों पे और पूरा ज़ोर ज़ोर खाली करेंगे भाई।
गन की एमओ गिरा पाँच। Shotgun shotgun shotgun.
अब यहाँ पे वो लौंडा यार वेयर हाउस में घुस जाता है ना तो सीधा जाएँगे तो मौत मिलेगी, इसलिए मैं कंटेनर से भूल भुलैया से घूमते हुए जाता हूँ। साथ ही साथ एक बॉट भी मिल जाता है तो सही है यार, फ्री की किल, फ्री की केडी बढ़ रही है, जमाने तक केडी सही रहेगा बॉट को पेल की तो दिक्कत ही कहाँ आ रही है ना। वो अलग बात है, एमओ बर्बाद करते बॉट और टॉमी गन लेके आते तो खैर क्या ही कर सकते हैं यार, सप्रेसर भी मिल गया है तो ठिलाते यार अब बाकी लौंडों को जो वेयर हाउस की तरफ़ भगे थे बिल्कुल। अब यहाँ पे मुझे लगा था यार इतने ही लौंडे, लेकिन अभी पता चलता है वहाँ पे कुछ लौंडे और बैठे हैं ना उस साइड पे। तो अब उस साइड पहुँच जाते हैं हम, बड़ी मुश्किल से फ्लैंक फ्लैंक करके इस, इस साइड आता हूँ मैं। लौंडे आगे लड़ाई उड़ाई कर रहे हैं ना, लूट रहे हैं, तो हम पहुँच जाते बिल्कुल। अब मजे लेंगे बिल्कुल, किलकुल लेंगे।
अब यहाँ पे आखिरी लौंडा बिल्कुल कंटेनर में दुबक के बैठा होता है ना, वेक्टर थी भाई, एक सेकंड के लिए तो फट गई थी मेरी, लेकिन बच गए। पर इतने में क्या होता है कि भैया जॉर्जो तो खाली हो गया, लेकिन अब जॉर्जो सिटी से जो बंदे आते हैं ना भाई, जो थर्ड पार्टी करने आते हैं, उनके आने का टाइम हो चुका था, ठीक है। तो मैं एक स्पॉट करता हूँ फटाफट से और डीपी भर देता हूँ भाई उसके ऊपर बिल्कुल खतरनाक तरीके से। अब यहाँ पे इन भाई ने भैया डीपी अट्ठाईस से काम कर दिया मेरा, ठीक है। मैं ऊपर चढ़ रहा था बिल्कुल चौड़ में, ठीक है, जब तक नीचे आया स्कोप खोला भैया, इट वॉज टू लेट, बहुत देर हो चुकी थी। और मुझे लगता है मैंने एक सही सेंटेंस बोला है फाइनली इंग्लिश का। खैर वो सब छोड़ो यार, यहाँ पे मैं रिवाइव होता हूँ फटाफट से और बॉट भी आ जाते हैं यहीं पे। ये एक तो लॉन्डो से लड़ाई चल रही होती है, उसके ऊपर से बॉट भी आ जाते हैं एक आध। तो देखो यार, मतलब बॉट आए बंदे आए, ठिलाना तो है ही, ठिलाना पड़ेगा। अब यहाँ पे ये भाई सांप बन के फ्लैंक करता है, ठीक है, मतलब किसी लौंडे को कोई आइडिया ही नहीं होगा कि फ्लैंक हो चुका है। मैं तो बॉट को पेलने जा रहा था, ये भाई का फ्लैश दिख गया मुझे, नहीं तो भैया काम पच्चीस हो जाता है यहीं पे। खैर यहाँ पे ठिलाने के बाद हम निकल लेते दोबारा रस करने, और कुछ गलत देखने को मिलता है, बहुत दुखद और गलत देखने को मिलता है। तो देखो यार, आप भी देखो।
तो यार यहाँ पे सिचुएशन का मुआवजा लेने के बाद मुझे ये ये समझ आ रहा है कि ये लौंडा गाड़ी चला रहा था और इन भाई का नेट छिन गया, या तो पापा ने सुतान कर दिया ना, बेल्ट से डिटॉल से सने हुए, जो भी आओ ये भाई गेम छोड़ के चले गए और गाड़ी इनने यहाँ दे पटक मारी है ना। टीममेट ने कितनी गाली दी होंगी वो तो खैर मैं सोच नहीं सकता हूँ, क्योंकि <laughs> खैर जो भी हो यार यहाँ पे इन भाई को हम ठिला देते, क्योंकि देखो यार हम ठिलाएं कोई और ठिलाए, जोन ठिलाए, एक ही बात है ना, तो हमने ठिला दिया भैया, किल मिल गई, क्या कर सकते हैं। ठीक है, अगर ये भाई ड्राइविंग सीट में ना होता ना तो शायद मैं इन भाई को पूरा गेम घुमाता। खैर यहाँ पे फ्लेयर चलती है प्रिजन की साइड है ना, तो हम ऊपर की साइड आते हैं, हाइट एडवांटेज मिलेगा और लौंडे ठिलाएंगे बिल्कुल। अब यार यहाँ पे लौंडे ऊपर भी थे नीचे भी थे, ठीक है, तो ऊपर वाले मेरे ख्याल से दूसरी टीम थी। खैर जो भी हो, देखो मेन लौंडे जिन पे गन गुन है वो है नीचे वाले, ठीक है, तो इन जो नीचे वाला भाई अभी वेयर हाउस में भगा उन पे होगी ओम, तो ओम तो चाहिए यार, तो ऐसे छोड़ के भग नहीं सकते है ना, तो दे गाड़ी पटक मारी मैंने इस ये टूटी हुई बस में, अगर बस है टैक्सी है जो भी हो, तो लौंडा ठिलाने की पूरी कोशिश की जाएगी अब। अब यहाँ पे मैं इन भाई से, जैसा कि मुझे लग ही रहा था ओम ओम आई होगी है ना, ओम मिल जाती है तो मैं चुरा लेता हूँ एक सस्ते चोर की तरह। ओम ले लिया मैंने, एम फोर मेरे पास ही है क्योंकि दूसरी गन में शायद मेरा टीममेट उठा लेता है ड्रॉप की। और भाई हमारा मन अभी भी नहीं भरता तो ड्रॉप के लिए ही जा रहे होते हैं हम, तभी हमें कुछ खतरनाक देखने को मिलता है। तो इन दो लौंडों ने प्लान प्लान कर रखा होता है कि भैया जो भी ड्रॉप में आएगा उनका काम खत्म कर देना है, वहीं पे ठिला देना है, ड्रॉप में बिल्कुल क्रेट बना देना है, पेटी बना देना है, ठीक है। लेकिन भैया मैं थोड़ा साइड से ले रहा था ना, मैंने देखा ये दो, दोनों लौंडे तो यहाँ बैठ रखे हैं, मैंने एक ही को देखा, दूसरा वाला गिली सूट में था तो वो थोड़ा बाद में दिखा मुझे, जब तक वो पलटता गिली वाला हमने उन्हें भी ठिला दिया। खैर यहाँ पे एक स्क्वाड रस करती है तो उन पर हम रस कर देते हैं यार।
तो यार ये जो स्क्वाड में झटापट ठिला पाया ना, वो देखो दो चीज़ों की वजह से था। पहली बात ये, मैं ऊपर था तो मेरे पे हाइट एडवांटेज था, है ना। इससे पहले ये लौंडे कुछ भी करते, उतरते, उससे पहले मैंने दो लौंडे ठिला दिए थे, ठीक है। दूसरी बात ये था कि भाई ने बहुत गलत गाड़ी रोकी, ठीक है। शायद इन्हें पता नहीं था मैं इधर हूँ, क्योंकि मैं उस साइड था, जब तक ये रुकते मैं पहुँच चुका था और ऊपर कूद के भैया पेल दिया। खैर अब आपको ओम का महँगा शॉट देखने को मिलेगा, है ना, जैसा मैंने स्टार्टिंग में बोला था, तो तैयार हो जाओ। तो यार ये थोड़ा सा महँगा शॉट कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। कतई चलती गाड़ी से, उड़ती गाड़ी से ही लौंडा ले गया मैं ओम से, भैया मजा आ गया। खैर वो सब छोड़ो यार, अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो आपको गाड़ी की आवाज़ आई होगी, ठीक है। तो इसका मतलब यह है गाड़ी उस रिज के नीचे रुकी है, वो लोग गए नहीं है कहीं पे भी। क्यों? क्योंकि मुझे दिखे नहीं कहीं पे जाते हुए, तो यार आवाज़ भी आई थी तो वहीं पे रुके लौंडे, है ना। इसलिए मुझे अच्छे से पता है एक या दो लौंडे रिज के नीचे हैं, तो उसका पूरा ध्यान रखूंगा मैं जब मैं सर्कल में जाऊंगा। तो यार जैसा कि मैंने बोला था उस रिज के नीचे लौंडे रुके हैं ना, याद रखना ये लौंडा नॉक हुआ था, इसका मतलब एक या दो लौंडे अभी भी उधर हो सकते हैं, क्योंकि दो लौंडे मैं पहले ही पेल चुका हूँ स्क्वाड के, है ना, तो कुछ भी हो सकता है। तो गाड़ी इस तरह से रुकूंगा कि मुझे नीचे रिज से भी कवर मिले और अगर ऊपर से कोई चलाए गोली तो भी कवर मिले। और मेरे टीममेट ने यार बहुत सारे स्मोक बना दिए, कमी है नहीं भाई पे, तो दिक्कत की कोई बात नहीं होनी चाहिए।
Enemies ahead!
तो यार यहाँ पे मेरी पांचवी पड़ी हुई मैच से मुझे ये पता चलता है कि एक ही लौंडा बाकी है हम दो के अलावा, ठीक है। और याद है ना वो ओम का महँगा शॉट है ना, तो वो गाड़ी जो यहीं कहीं रुकी थी नीचे रिच के, वही वाला लौंडा बाकी है, क्योंकि इनका जो लौंडा मैंने पहला था वो नॉक हुआ था। तो देखो मुझे 80% शोर था कि लौंडा इस साइड है, तो मैं उसी हिसाब से गाड़ी गुड़ी रोक रहा हूँ और बस वेट कर रहा हूँ यार लौंडे के दिखने का, फिर हिलाएँगे भाई को भी। तो यार यहाँ पे आखिरी लौंडे को भी ए डब्ल्यू एम से ठिला दिया है ना, तो जो फीलिंग आती है ना यार, मतलब आखिरी लौंडा ठिलाओ या कोई भी लौंडा ठिलाओ ए डब्ल्यू एम से, तो यार वो बिल्कुल अलग लेवल पे होती है। खैर यहाँ पे सस्ता वाला कोई स्कोप किया मैंने अपना, है ना, बिल्कुल फर्जी वाला। खैर वो सब छोड़ो भाई लोग यार, आज की वीडियो में इतना ही, थर्टी फोर किल हो चुके हैं ना भाई, तो मज़ा आ गया यार। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना है ना, और आपके हाईएस्ट किल कितने हुए इस सीज़न पे वो भी कमेंट करके बताना अगर थोड़ा टाइम हो, है ना, नहीं तो नहीं तो मैं भी जा रहा हूँ डिटॉल के नशे करने यार, आप मत करना, ठीक है, डेंजर होता है हेल्थ के लिए। पर कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।